दोस्तों, क्या आपको पता है कि मैग्नीशियम की कमी से Arthritis हो सकता है, यानी कि गठिया बाई? अभी हाल ही में एक स्टडी हुई है और उस स्टडी में देखा गया है जिनको भी Arthritis है, यानी कि जिनको भी गठिया बाई की शिकायत है, उनका जब ब्लड टेस्ट किया गया तो उनमें मैग्नीशियम की कमी पाई गई, यानी कि 90% लोगों में मैग्नीशियम की कमी पाई गई। मैग्नीशियम का बहुत बड़ा रोल है Arthritis में, यानी कि आपको यदि मैग्नीशियम की कमी है तो आज नहीं तो कल आपको Arthritis की शिकायत होनी होनी है। और यदि आपको Arthritis है और जब आप अपना ब्लड टेस्ट कराओगे तो आपको मैग्नीशियम की कमी पाएगी पाएगी। और ज़रूरी नहीं कि मैग्नीशियम Arthritis में ही काम आता है, इसके बहुत रोल है मैग्नीशियम के हमारी बॉडी में। सबसे बड़ा, यदि आपको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत रहती है, आपको कब्ज रहती है, वहाँ पर मैग्नीशियम काम करेगा। यदि आपके जॉइंट हेल्थ, जॉइंट हेल्थ में तो मैंने आपको बता दिया, यदि आपको अपने जॉइंट हेल्थ फिट करने हैं तो मैग्नीशियम आपको आज से ही अपनी डाइट में इस्तेमाल करना पड़ेगा। आपको हाई ब्लड प्रेशर है, वहाँ पर ये काम करेगा, यानी कि ब्लड प्रेशर को कम करता है। यदि आपकी मसल्स में क्रैम्प आते हैं, यानी कि ऐंठन होती है, बहुत बार हमारे पास पेशेंट कहते हैं कि हमारी नस पे नस चढ़ जाती है रात को जब सोते हैं, तो वहाँ पर मैग्नीशियम बहुत बड़ा रोल है। या जो जिम में जाते हैं कि भाई जिम में जाते हैं और उसकी जो मसल्स हैं, मसल्स में सोरनेस बढ़ जाती है या मसल्स दुखती हैं, तो वहाँ पर मैग्नीशियम बहुत काम करती है। तो मैग्नीशियम गठिया बाई को तो ठीक करती हैं। दूसरी और प्रॉब्लम है, यानी कि आंखों के लिए भी मैग्नीशियम बहुत बेस्ट है। तो मैग्नीशियम का हमारे शरीर में बहुत बड़ा रोल है। अब हम बात करेंगे कि मैग्नीशियम को कैसे बढ़ाए अब, और मैग्नीशियम की कमी का आपको पता कैसे चलेगा, दोनों चीज हो गई। सबसे पहले बात करेंगे कि यदि आपकी बॉडी में मैग्नीशियम की कमी हो जाए तो क्या सिम्टम्स आते हैं, क्या प्रॉब्लम आती है। देखिए, मैग्नीशियम की कमी से आपको बहुत सी बीमारी, पहले मैं आपको बताया Arthritis, और जो मैंने ये आपको बताया कि आपकी जॉइंट हेल्थ में दिक्कत आएगी, आपको मसल्स क्रैम्प आने स्टार्ट हो जाएंगे, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा, आपको कॉन्स्टिपेशन रहना स्टार्ट हो जाएगा। ये कुछ ऐसे सिम्टम्स है कि आपको पता चल जाएगा। अब बात करेंगे कि मैग्नीशियम की कमी हो क्यों जाती है, आखिर कारण क्या है कि हमारी बॉडी में मैग्नीशियम की कमी हो जाती है। इसके भी दो ही कारण निकल के आते हैं। पहला आता है डाइट। देखिए, यदि आप ऐसी डाइट ले रहे हो जिसके अंदर मैग्नीशियम नहीं है, मान के चलिए आप जितने भी बाहर का तला भुना खा रहे हो ना, फैटी फूड जिसको हम बोलेंगे तला भुना, जो बाहर का है, ये सिंपल भाषा में आप समझिए, उससे आपको आज नहीं तो कल आपके शरीर में मैग्नीशियम की कमी होनी होनी है। ये मैं आपको लिखित में बोल सकता हूँ कि जितनी भी आप बाहर की तली भुनी चीज़ें खा रहे हो ना, ऑयली चीज़ खा रहे हो, दूर दूर तक भी किसी में भी मैग्नीशियम नहीं है, और वो आपके धीरे धीरे आपकी हड्डियों को गलाना स्टार्ट कर देगा। यदि है आपकी बॉडी में उसको भी कम कर देगा, यानी कि डाइट जो आप ले रहे हो। और दूसरी बात यदि आपको ऐसी कोई बीमारी हो जाए, बीमारी मतलब मेटाबॉलिक सिंड्रोम होता है एक, यानी कि एक मेटाबॉलिक बीमारी, इसके अंदर कौन-कौन सी बीमारी आती है, डायबिटीज़, हाई ब्लड प्रेशर, ये ऐसी बीमारी है, थायराइड। तो इन बीमारी में क्या होता है, Arthritis.
ये भी है। यदि आपको ऐसी कोई इनमें से बीमारी हो जाए तब भी हमारे शरीर में से मैग्नीशियम में कमी होना स्टार्ट हो जाती है। यदि आपको ऐसी कोई बीमारी है, आपको दूसरी बीमारी हो जाए जिसकी वजह से भी आपको मैग्नीशियम की कमी हो जाती है, लेकिन वो होती है बीमारी की वजह से। अब इसको बढ़ाए कैसे, ये भी तरीका आपको जानना है। मैं आपको कुछ चीज़ें बता रहा हूँ। देखिए, जितनी भी हरी सब्जी है कूट कूट कर मैग्नीशियम भरा पड़ा है। पहली बात है जितनी भी हरी सब्जी है। सेकंड है कि जितने भी नट्स हैं ना, बादाम, अखरोट, काजू, सब में, और जितने भी सीड्स हैं सब में मैग्नीशियम भरा पड़ा है। जितने भी ग्रीन हैं सब में मैग्नीशियम भरा, भरा पड़ा है। तो मैग्नीशियम में कमी नहीं है, सिर्फ आपकी डाइट में कमी है। यदि आप ऐसी डाइट ले रहे हो कि जिसके अंदर मैग्नीशियम भरा पड़ा हुआ है, तो आपको इन फ्यूचर जो मैं आपको बीमारी बताई ना, यहाँ तक कि सबसे बड़ी बात यह है कि यदि आप मैग्नीशियम की लेते हो तो ये आपकी डायबिटीज़ में भी फ़ायदा करेगी, आपके हाई ब्लड प्रेशर में तो काम करते ही हैं, थायराइड में भी काम करेगी, और Arthritis यानी कि गठिया बाई, गठिया बाई को भी ठीक कर सकती है। यदि आपके घुटने में दर्द रहना स्टार्ट हो गया है, या आपकी कमर में दर्द रहता है, या आपके कूल्हे में दर्द रहता है, वहाँ पर भी मैग्नीशियम बहुत बड़ा रोल है। आपको कि तब भी आपकी पूर्ति नहीं हो पा रही है तो आप कुछ नहीं सप्लीमेंट इस्तेमाल करते हैं। आजकल मैग्नीशियम के सप्लीमेंट आते हैं, अच्छी कंपनी का लीजिए, ब्रांडेड लीजिए, उसको भी आप ले सकते हैं, कोई नुकसान नहीं है। देखिए, ये मेरा एक प्रोडक्ट है Orthojoy. ये कहाँ काम करता है? जिसको भी जॉइंट की दिक्कत होती है, मतलब जिसको घुटने में दर्द है, कमर में दर्द है, कंधे में दर्द है, सर्वाइकल है, वहाँ पर ये काम करता है और ये 100% काम करता है, इसको मैं कह सकता हूँ। अब मैंने क्या किया, इसके अंदर भी मैग्नीशियम डाला हुआ है, क्योंकि मुझे पता है कि मैग्नीशियम का कितना बड़ा रोल है। मैंने स्पेशली इसके अंदर मैग्नीशियम डाला हुआ है कि यदि आप इसको भी लेते हो, यदि आपको कोई जॉइंट प्रॉब्लम है, यदि आप ये सप्लीमेंट लेते हो तो आपको अदर से कुछ मैग्नीशियम लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब बात करते हैं कि कौन सा मैग्नीशियम ले, ये भी बात आती है। मैग्नीशियम के बहुत टाइप होते हैं, एक ऐसा नहीं कि एक ही मैग्नीशियम आते हैं, बहुत तरह के मैग्नीशियम आते हैं, लेकिन हर मैग्नीशियम में कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट भी आते हैं। यानी कि किसी को डायरिया हो जाता है मैग्नीशियम से, या किसी को क्रैम्प आने स्टार्ट हो जाते हैं, एब्डोमिनल क्रैम्प यानी कि पेट में दर्द। तो इसके लिए सबसे बेस्ट है मैग्नीशियम बाई ग्लाइसिनेट। ये मैंने इसमें डाला हुआ है क्योंकि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं और सबसे बेस्ट यही मैग्नीशियम है। इसकी मैंने डाली हुई है 84 mg, यानी कि चौरासी एम जी मैंने डाला हुआ है। जब सुबह शाम लेते हो तो इसकी पूर्ति आपको हो जाती है कुछ डाइट से, यानी कि आप इसको लेने से आपकी मैग्नीशियम की पूर्ति हो जाएगी। अब आपको लेना कैस कितना है ये भी तो है। देखिए पर डे, यदि हम पर डे की बात करें, 100 मिलीग्राम पर डे से आप कहीं नहीं ज़्यादा लेना है। कुछ अपने डाइट से मिल जाएगा, कुछ इससे मिल जाएगा, तो आपको पूर्ति हो जाएगी। और आपको इन फ्यूचर यदि आप अभी से भी लेना स्टार्ट करोगे और यदि आपको joint pain भी नहीं है, मैं कहता हूँ कि आपको joint pain नहीं है, तो आप स्पेशली मैग्नीशियम भी ले सकते हो या अपनी डाइट में मैग्नीशियम बढ़ा सकते हो। आज से यदि आपने लेना स्टार्ट किया तो इन फ्यूचर आप बहुत सी बीमारियों से बच जाएंगे, जितनी मेटाबॉलिक बीमारी है उनसे बच जाओगे। और स्पेशली मैं बात करूंगा Arthritis की, उससे बच, जो जितने भी आज देखिए जिसकी उम्र 40 से 45 साल हो चुकी है ना, वो कहीं ना कहीं कह रहा है कि मेरे घुटनों में दर्द आ गया है, मेरी कमर में दर्द रहता है, इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है, एक तरह के पेंडेमिक की तरह भी बढ़ रहा है घुटने का दर्द। और फिर फ्यूचर में क्या है, घुटने चेंज करने पड़ते हैं। लेकिन यदि आप आज से ही, आज से अवेयर हो जाओ, कहीं ना कहीं जागरूक हो जाओ और अपनी डाइट में मैग्नीशियम का लेना स्टार्ट करो, तो आप देखना Arthritis यानी कि गठिया बाय या घुटने का दर्द बिल्कुल ठीक हो जाओगे, यानी कि होगा ही नहीं और है वो भी ठीक हो जाएगा। देखिए सबसे पहले आपको काम क्या करना है, ऐसे नहीं कि आपने ये, ये लेना स्टार्ट करिए, सबसे पहले आप एक ब्लड टेस्ट करा लीजिए। ब्लड टेस्ट से आपको क्लियर हो जाएगा कि आपका मैग्नीशियम कम है। यदि आपका ठीक है तो फिर आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। टेस्ट से पता चल जाएगा कम है। और Arthritis को तो 100% होता ही है, जिसको गठिया बाय है उसको तो आना ही आना है, चाहे आप इसको टेस्ट भी करा लो। फिर उसके बाद आप यदि कम है आप सप्लीमेंट लेना स्टार्ट कीजिए, ऐसी डाइट लीजिए जिसके अंदर मैग्नीशियम है। फिर आप देखना एक महीने बाद, दो महीने बाद आपकी बॉडी खुद बोलेगी और आपके बॉडी में चेंजेज आने स्टार्ट हो जाएंगे। आपको अच्छी नींद, जिसको नींद की प्रॉब्लम आती है, कहते हैं कि नींद नहीं आती या रात को पूरी रात करवटें बदलता रहते हैं, वहाँ पर भी मैग्नीशियम का बहुत बड़ा रोल है। तो प्लीज़ मैग्नीशियम का इस्तेमाल कीजिए और अपनी लाइफ कहीं ना कहीं हेल्दी बनाइए। और जो ये दवाई आप खाओगे इन फ्यूचर में, उन दवाइयों से आप बच पाओगे। धन्यवाद। और आपको ऐसा लगता है कि जो मेरी वीडियो है आपके लिए हेल्पफुल है या कहीं ना कहीं आपके लिए काम आ रही है या किसी और के लिए काम आ सकते हैं जिनको आपके परिवार में Arthritis है या गठिया बाय है, तो प्लीज़ ये वीडियो उनको शेयर कर देना और ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। कहीं ना कहीं मेरी मेहनत मुझे लगेगा कि मैं कहीं ना कहीं अच्छी लगेगी मेहनत की, और मैं इन फ्यूचर भी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद।